नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Grow to Success चैनल पे। मैं हूं शुभम अग्रवाल और आज मैं आपके सामने लेके आया हूं computer document verification complete guide. देखिए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को लेकर के, कंप्यूटर निदेशक के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को लेकर के मैंने पहले भी वीडियो बनाया है, ठीक है। तो जिन साथियों ने वो वीडियो देखा था उनके कुछ डाउट्स थे <clears throat> जो मुझे कमेंट सेक्शन में वो कमेंट कर रहे थे, तो उनके कमेंट्स जो हैं, जो भी उनके क्वेश्चंस थे, उनके सारे डाउट्स इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। इस वीडियो में कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को लेकर के। तो वीडियो को अंत तक देखें और जो भी मेरे चैनल पर नए आए हैं वो इस चैनल को कृपया करके सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ठीक है। इस वीडियो को देखने के बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को लेकर के जितने भी डाउट्स हैं वो सारे क्लियर होने वाले हैं, ठीक है। तो देखते हैं क्या क्या मैंने बताया था पहले और अभी क्या है। देखिए, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन क्यों होता है, गवर्नमेंट क्यों करती है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में गवर्नमेंट ये चीज़ चेक करती है कि आपके, आपने जो फॉर्म भरते समय जो डिटेल जो भरी थी वो सही है या नहीं है, ठीक है। आपने जब एप्लीकेशन फॉर्म भरा था ना वैकेंसी के लिए, तो वो डिटेल मैच करनी चाहिए अभी के डॉक्यूमेंट्स के साथ कि आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसके साथ, उस फॉर्म के जो इंफॉर्मेशन है उसके साथ मैच कर रहा है या नहीं कर रहा है, ये गवर्नमेंट चेक करती है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के थ्रू, ठीक। तो अब इसमें फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले जो बात करेंगे हम टेंथ की मार्कशीट की बात करेंगे। तो टेंथ की मार्कशीट के साथ इसमें आपका लगता है सर्टिफिकेट, ठीक है। अब इसमें, इसमें भी डाउट्स थे, इसमें डाउट थे कि बहुत से, बहुत से यूं बोल रहे थे कि सर हमारे पास तो केवल टेंथ की मार्कशीट है, सर्टिफिकेट नहीं है। तो देखिए 2008 से पहले जो परीक्षाएं होती थी बोर्ड की, तो उसमें टेंथ और ट्वेल्थ के साथ सर्टिफिकेट अटैच नहीं आता था, सर्टिफिकेट अलग से आता था। लेकिन 2008 के बाद क्या हुआ, जो परीक्षाएं हो रही थी उसमें टेंथ की मार्कशीट के साथ सर्टिफिकेट भी अटैच आता था, ठीक है। तो जो भी अभ्यर्थी 2008 के बाद हैं, जिन्होंने 2008 के बाद 10वीं या 12वीं की है, उनके सर्टिफिकेट जो हैं वो अटैच होंगे और 2008 से पहले के अभ्यर्थी जो हैं उनकी सर्टिफिकेट और मार्कशीट वो दोनों अलग-अलग होगी। ये मैं बात कर रहा हूँ राजस्थान बोर्ड की। सीबीएसई बोर्ड का सर्टिफिकेट और मार्कशीट दोनों अलग-अलग आती हैं, ठीक है। तो आपको सर्टिफिकेट भी देना है और मार्कशीट भी देनी है टेंथ और ट्वेल्थ की। तो ये मैंने किसकी बात की, टेंथ और ट्वेल्थ की, ये दोनों निबट गया, ठीक, क्लियर। उसके बाद से ग्रेजुएशन, क्यों ग्रेजुएशन की मार्कशीट, ठीक है। अब ग्रेजुएशन में जैसे सपोज आपने की है बीटेक, तो बीटेक में चार आठ सेमेस्टर होते हैं, तो आठ सेमेस्टर की आठों मार्कशीट आपको चाहिएगी, उसके अलावा प्रोविजनल डिग्री चाहिएगी, ठीक है। तो इन सब का पूरा सेट बनेगा, है ना। तो ग्रेजुएशन में जिसने भी जो भी किया है, तो ग्रेजुएशन की सारे ईयर्स की मार्कशीट, फिर बाद में एक डिग्री वो आपको चाहिएगी।
ग्रेजुएशन के केस में। <clears throat> ठीक है, पीजी करिए आपने तो पीजी तो जिसमें मैंडेटरी थी नहीं, यदि आपने कर रखी है तो पीजी की मार्कशीट और डिग्री आप दिखा दीजिएगा। अब मूल निवासी की बात करें तो कई साथियों के कमेंट्स थे कि सर मूल निवासी प्रमाण पत्र क्या 9 मार्च से पहले का चलेगा या 9 मार्च के बाद का जो बनाया वो चलेगा, 9 मार्च से पहले का तो ऑब्वियसली चलना है। दूसरा जो कमेंट आ रहा था, दूसरा जो डाउट था वो था कि सर डिजिटल वाला चलेगा क्या या सिंपल वाला चलेगा। तो मैं आपको वो एक बात बता दूं इसके लिए कि मूल निवास प्रमाण पत्र 9 मार्च से पहले का जरूरी नहीं है। मूल निवासी प्रमाण पत्र आप बनवा सकते हो, ठीक है, 9 मार्च के बाद का भी चलेगा, ठीक है। ये 9 मार्च का क्राइटेरिया किसके लिए है वो मैं बताना चाहता हूँ, अभी आगे बता दूंगा, क्लियर हो जाएगा। डिजिटल हस्ताक्षर वाला जरूर चलेगा। अब वो ये, ये जो क्लोज है ना, ये वाला, ये डिजिटल हस्ताक्षर वाला, ये क्लोज ये है कि भाई जो मूल निवासी प्रमाण पत्र एक तो वो पहले बनते थे 10 साल पहले या 9 साल पहले, जो भी आपने बनाया होगा तो उसमें केवल साइन कर रखे थे, वो नहीं, आपका जिसमें डिजिटल हस्ताक्षर लिया है ना वो ही वाला मूल निवासी प्रमाण पत्र वहां पे चलने वाला है उस वैकेंसी में, ठीक है। तो ये, ये बिल्कुल रिजेक्ट हो जाएगा, नहीं तो मूल निवास प्रमाण पत्र आपका डिजिटल हस्ताक्षर वाला ही चलेगा। 9 मार्च का क्राइटेरिया इसमें नहीं है। फिर भी यदि किसी स्टूडेंट को डाउट है, ठीक है, तो देखिए कमेंट के भरोसे नहीं रहे आप, आप डाउट है तो सीधे R S M S S B की ऑफिशियल नंबर है वेबसाइट पे, उस नंबर पे कॉल करें या खुद ही कार्यालय चले जाएं, दोनों कर सकते हो आप, फ़ोन भी कर सकते हो R S M S S B को, या फिर कार्यालय जाके भी पूछ सकते हो, तो इससे आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा, ये वाला जो डाउट है, ठीक है। और भी कोई से डाउट है तो क्लियर हो जाएंगे। उसके बाद देखिए विज्ञप्ति में दिए गए आवश्यक सर्टिफिकेट। अब विज्ञप्ति में जो आपको जितने भी सर्टिफिकेट दिए थे वो आपको दिखाने पड़ेंगे, जो भी आवश्यक हैं आपके लिए वो सारे आपको वहां दिखाने पड़ेंगे। अब सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम इसमें आती कास्ट सर्टिफिकेट को लेके कि सर 9 मार्च से पहले का क्राइटेरिया बिल्कुल होगा, उसमें मेंशन है कि 9 मार्च 2022 से पहले जो सर्टिफिकेट बनवाया है, यानी आपकी 9 मार्च कौन सी डेट है, ये आवेदन की आखिरी तिथि, तो आवेदन की आखिरी तिथि से पहले जो भी आपने कास्ट सर्टिफिकेट बनवाए हैं यदि वो वैलिड हैं तो वो चलेंगे। कास्ट सर्टिफिकेट में जैसे अभी एस टी एस सी का सर्टिफिकेट है वो तो जीवन में एक ही बार बनता है, तो वो तो कोई दिक्कत नहीं है। सबसे ज़्यादा दिक्कत ओबीसी को आ रही है, ईडब्ल्यूएस को आ रही है, ठीक है। तो ओबीसी में देखिए <laughs> ऐसा है कि कास्ट सर्टिफिकेट जो है एक बार बनवा लिया आपने, 9 मार्च से पहले का है तब तो चल जाएगा, 9 मार्च के बाद का बिल्कुल नहीं चलेगा। 9 मार्च के बाद का आपका कास्ट सर्टिफिकेट नहीं चलने वाला है। यहाँ पर creamy layer, non creamy layer, इसमें रहता है पंगा ओबीसी का। तो देखिए ओबीसी का सर्टिफिकेट बनता तो एक साल के लिए है, पर उसको 2 साल और एक्सटेंड करवा सकते हैं एफिडेविट लगा के, शपथ पत्र भर के। तो ऐसे इसकी वैलिडिटी, वैलिडिटी जो हो जाती है वो 3 साल की हो जाती है।
अब इसमें यह होगा कि आप फिर नॉन क्यों होता है ये एक साल के लिए? क्या होता है? ओबीसी में इनकम के हिसाब से वो क्रीमी लेयर में भी आ सकता है, नॉन क्रीमी लेयर में भी आ सकता है। तो वो शपथ पत्र जो बनता है ना, वो क्रीमी लेयर का और नॉन क्रीमी लेयर का बनता है ओबीसी के लिए। भैया आपने एक साल के लिए एक सर्टिफिकेट बनवा लिया, अब सर्टिफिकेट के बाद आप उसमें तो नॉन क्रीमी लेयर में थे, लेकिन अगले ही साल आप क्रीमी लेयर में आ गए, तो फिर आपको शपथ पत्र देना पड़ता है उसमें कि भाई मैं क्रीमी लेयर में आ गया हूँ, ठीक है ना। तो इस तरह से तीन साल तक वैलिड होता है ये सर्टिफिकेट, है ना। पर यह भी नौ मार्च से पहले का ही चलेगा। यदि आपने नौ मार्च के बाद बनवाया है तो फिर ये वैलिड नहीं होगा। इसके लिए भी आप R S M S S B के ऑफिशियल नंबर पे पूछ सकते हैं, वो पूरा पुख्ता आपको बता देंगे, ठीक है। अब फीमेल की बात करें तो जो महिलाएँ हैं और लड़कियाँ हैं, वो यदि मैरिड हैं <clears throat> और अनमेरिड हैं, आप ध्यान दीजिएगा, शादीशुदा हैं या फिर कुंवारी, यानी मैरिड अनमेरिड दोनों दोनों का जो जाति प्रमाण पत्र है यानी कास्ट सर्टिफिकेट वो पिता के नाम पर ही बनेगा। ये बिल्कुल ध्यान दीजिएगा इस इस बात पे कि पिता के नाम पर ही बनेगा वो। उसके बाद जो मैरिड हैं उनका विवाह प्रमाण पत्र बनवाना पड़ेगा, शपथ पत्र देने होंगे। अब यदि विवाह प्रमाण पत्र है तो फिर शपथ पत्र देने होगा, दहेज ना लेने का घोषणा पत्र भी उसके साथ देना पड़ेगा, ठीक है। इसमें भी आपको शपथ पत्र देना पड़ता है, ठीक है। यदि आपके चाइल्ड हैं तो उनका भी घोषणा पत्र देना पड़ेगा कि कितने चाइल्ड हैं, दो से ज़्यादा हैं तो नहीं है, दो हैं, एक है, जो भी है उसका घोषणा पत्र भी आपको देना पड़ेगा। अब इसमें चरित्र प्रमाण पत्र की बात करें तो चरित्र प्रमाण पत्र एक तो आपको मिलता है अंतिम शिक्षा जहां से आपने ली है उस संस्थान का, जहां से आपने अंतिम, आपका जो अंतिम संस्थान था वहां का चरित्र प्रमाण पत्र आपका एक लगेगा। तो एक चरित्र प्रमाण पत्र तो ये हो गया, इसमें कुल चार चरित्र प्रमाण पत्र लगेंगे। वो कैसे लगेंगे मैं बताता हूं आपको। देखिए स्क्रूनिटी फॉर्म के साथ ये भरे जाते हैं, तो स्क्रूनिटी फॉर्म आपको भरने हैं दो, ठीक है। स्क्रूनिटी फॉर्म के लिए R S M S S B की वेबसाइट पे आप स्क्रूनिटी फॉर्म डाउनलोड कर सकते हो, या मैं लिंक भी डाल दूंगा, उस लिंक से आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो स्क्रूनिटी फॉर्म आपको कितने भरेंगे, R S M S S B की कोई सी भी वैकेंसी हो उसमें आपको स्क्रूनिटी फॉर्म भरना पड़ता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में। तो स्क्रूनिटी फॉर्म कितने डाउनलोड करने हैं, दो डाउनलोड करने हैं, ठीक। और उन स्क्रूनिटी फॉर्म के साथ, यानी एक स्क्रूनिटी फॉर्म के साथ दो चरित्र प्रमाण पत्र लगेंगे। दो स्क्रूनिटी फॉर्म हो गए तो कितने चरित्र प्रमाण पत्र हो गए? देखिए एक स्क्रूनिटी फॉर्म के साथ एक तो संस्थान वाला चरित्र प्रमाण पत्र तीन लगेंगे, एक स्क्रूनिटी फॉर्म के साथ तीन चरित्र प्रमाण पत्र लगेंगे, दो स्क्रूनिटी फॉर्म है तो छह चरित्र प्रमाण पत्र लगेंगे। अब वो कैसे लगेंगे, देखो मैं एक स्क्रूनिटी फॉर्म के साथ की बात करता हूं कि तीन, तीन चरित्र प्रमाण पत्र कहां कहां से बनवाने हैं। एक तो आपके अंतिम संस्थान का, जहां से भी आपने अंतिम रूप से ग्रेजुएशन ली थी तो उस संस्थान को आपको बना के देगा। यदि आपके पास नहीं है तो वहां पे जाइए और जाकर के ले आइए चरित्र प्रमाण पत्र, ठीक है। वो तो संस्थान दे देगा, तो एक तो आपके पास आ गया। उसके बाद दो गजिटेड ऑफिसर के साइन वाले चरित्र प्रमाण पत्र बनेंगे। इसके लिए चरित्र प्रमाण पत्र बाजार मिलता है, पाँच रुपये का एक प्रति मिलती है, उसको आप भरिए, पूरी डिटेल उसमें भरिए, पूरी डिटेल भर के गजिटेड ऑफिसर के साइन करवाइए, ठीक है। तो अब एक, अब ये दो क्यों बनेंगे? एक तो गजेटेड ऑफिसर का बन जाएगा, एक राजपत्रित अधिकारी, और एक बन जाएगा आपका पंचायत, जैसे कोई सरपंच हो गया, है ना, कोई जैसे बड़ा नेता वगैरह है, तो उनसे उनसे आप उनके भी साइन करवा सकते हो, जो साइन करने के हकदार होते हैं, ठीक है। तो एक तो गजेटेड ऑफिसर का, एक पंचायत या सरपंच का, या किसी भी आपका जो क्षेत्र है वहाँ पर जो भी विधायक वगैरह है उनका भी साइन चल सकता है, और एक है संस्थान का। तो इस तरह से तीन चरित्र प्रमाण पत्र आपके बनेंगे। तो दो स्क्रूटनी फॉर्म के साथ अलग अलग भरने, दोनों स्क्रूटनी फॉर्म को डाउनलोड दो बार करना है। तो उनकी, उनको दो बार डाउनलोड करके दो बार अलग अलग फॉर्म भरना है, एक सेट अलग दूसरा सेट अलग। स्क्रूटनी फॉर्म का एक सेट में तीन चरित्र प्रमाण पत्र लगेंगे, तो संस्थान का दो गजेटेड ऑफिसर के, और एक स्क्रूटनी फॉर्म में भी वापस से संस्थान का और इसके साथ लगेंगे। स्क्रूटनी फॉर्म की दो प्रति दोनों अलग अलग भरनी है, और स्क्रूटनी फॉर्म के साथ सौ रुपये का पोस्टल ऑर्डर लगेगा। आप सौ रुपये का भी बनवा सकते हो, पचास पचास के दो, पचास पचास रुपये के दो पोस्टल ऑर्डर भी बनवा, भरवा सक, बनवा सकते हो, ठीक है। अब स्क्रूटनी फॉर्म के कितने जमा कराना आपको? दो जमा कराने। तो एक ही स्क्रूटनी फॉर्म के साथ ये सौ रुपये का पोस्टल ऑर्डर लग जाएगा, दूसरे स्क्रूटनी फॉर्म के साथ कोई पोस्टल ऑर्डर नहीं लगेगा, ठीक है। अब उसके साथ आपको एक और चीज़ क्या देनी है, ओरिजिनल एप्लीकेशन फॉर्म। तो ओरिजिनल एप्लीकेशन फॉर्म भी आपको देना उसके साथ, यानी एप्लीकेशन फॉर्म कौन सा, जब आपने फॉर्म भरते टाइम जब एप्लीकेशन भरी थी ना, तो एप्लीकेशन फॉर्म ई मित्र वाले ने आपको निकाल के दिया होगा, ठीक है। हाथों हाथ तो कुछ दिया नहीं है, ई मित्र वाले ने एप्लीकेशन फॉर्म निकाल के दिया होगा, या डिजिटल रूप में उसके पास रख लिया होगा तो उसने डिलीट कर दिया होगा, ठीक है। तो वो एप्लीकेशन फॉर्म आपको मिल जाएगा एस ओ I D पे, अपनी जो एस ओ I D ना, ईमेल I D जो आपकी होती है S S O I D मित्र वाली, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। ओरिजिनल एप्लीकेशन फॉर्म को जो आपने भरा था, वो एप्लीकेशन फॉर्म भी आपको डाउनलोड करना है और इसके साथ चिपकाना है, मतलब इसके साथ अटैच करना है, ठीक। यहाँ तक का ये पूरा प्रोसेस था डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का। और मैंने ये जो वीडियो बनाया है वो बनाया है आपके डाउट्स पे आधारित। आपके जो डाउट्स बन रहे थे कि सर कास्ट सर्टिफिकेट को लेके हमें डाउट है, नौ मार्च से पहले का चलेगा क्या, मूल निवास कौन सा चलेगा, सर डिजिटल होना ज़रूरी है क्या, तो भैया डिजिटल होना बिल्कुल ज़रूरी है। ये मूल निवास प्रमाण पत्र से बाहर हो जाते हैं, ये जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है कास्ट सर्टिफिकेट से तो बहुत ज़्यादा, और इस बार तो बहुत ज़्यादा सख्ती बरती जाएगी। इस बार इस बार बहुत ज़्यादा सख्ती से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। और सख्ती किस में होगी, एक तो इस चीज़ में, एक इस चीज़ में और एक इन चीज़ों में। क्योंकि क्या है, बोर्ड को पता लग चुका है कि बहुत से अभ्यर्थी ऐसे हैं जो फर्जी डिग्री और मार्कशीट लेकर के आ रहे हैं, तो इसमें तो बहुत ज़्यादा सख्ती होने वाली है, तो इसमें कोताही बिल्कुल ना बरतें। कास्ट सर्टिफिकेट में जिनकी कास्ट एस सी, एस सी और जो ओबीसी में आते हैं उनको भी। अच्छा, एक, एक और डाउट था ई डब्ल्यू एस को लेकर के कि भाई ई डब्ल्यू एस वाले क्या करेंगे, किसके नाम पे आय प्रमाण पत्र बनेगा। और बहुत सौ का ऐसे डाउट था, सर हमारे, हमने तो वहाँ पे ई मित्र वाले ने तो क्या हुआ, ई मित्र वालों ने ढाई लाख से कमाई भर दी वहाँ पे, और ढाई लाख से कम भर दी तो उसे फीस में रियायत मिल गई, ठीक है। अब उनकी आय तो ढाई लाख से कम है ही नहीं, फिर भी उन्होंने क्या करा कि ईडब्ल्यूएस वाला सर्टिफिकेट या ईडब्ल्यूएस सेलेक्ट करके ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में वो लोग आ गए, है ना? तो अब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में उनको ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट या कास्ट वो दिखाना पड़ेगा आय प्रमाण पत्र। अब आय प्रमाण पत्र कहाँ से लाएँगे, क्योंकि उनके तो ढाई लाख से कम आय है ही नहीं। तो देखिए इसका एक सोल्यूशन है, इसमें क्या एक डीडी लगेगा। अभी पहले तो क्या इसमें डीडी लगता था, अब R S M S S B में इसमें क्या प्रक्रिया है, या आप R S M S S B की ऑफिशियल वेबसाइट पे उनका फ़ोन नंबर दिया हुआ, उस फ़ोन नंबर पे आप ज़रूर पूछ लें इस बारे में कि ईडब्ल्यूएस का जो सर्टिफिकेट, जो हमने, हम ईडब्ल्यूएस में नहीं आते, हमने गलती से ढाई लाख से कम आय भर दी थी, अब ढाई लाख से ये ज़्यादा है हमारी है तो हम क्या करेंगे, ठीक है। इसका बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है क्योंकि इसमें भी आप बाहर हो सकते हो। क्यों हो सकते हो? क्योंकि आपने गलत इन्फॉर्मेशन दी है, वहाँ पे आपकी फ़ीस कम लग गई, ठीक है, और आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में अलग आ गए, तो उससे क्या होगा कि आप वहाँ यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में रिजेक्ट हो सकते हो, क्योंकि वो डॉक्यूमेंट आप शो नहीं कर रहे हो, आपके आय प्रमाण पत्र या ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट आप शो नहीं कर पा रहे हो, तो नहीं कर पा रहे हो, इस वजह से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आप वेटिंग लिस्ट में चले जाओगे, ठीक है ना। तो इसमें, इसमें भी आप जरूर पता कर लेना। दूसरी चीज़, ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट पिता की आय के, पिता के नाम पर ही बनता है हमेशा, या ठीक है, आप यदि मैरिड हैं तब भी पिता के नाम पर ही वो क्या बनेगा, ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट बनेगा, आय प्रमाण पत्र बनेगा। इस बात का हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। और आय प्रमाण पत्र आपको जो बनवाना है, या आपने जो वहाँ गलती की थी तो उस गलती के बारे में, मतलब ढाई लाख से कमाया आपने वहाँ भर दी, मेरे पास कमेंट्स आ रहे थे कि सर हमने ढाई लाख से कमाए वहाँ भर दी और हमारी तो आय ज़्यादा है, गलती से भर दी, आप क्या करें। तो इसका यही है कि आप वहाँ पूछे। वैसे तो इसमें डीडी बनता है, डीडी किसका बनता है कि जैसे वहाँ कम फीस हुई थी ना, तो उतनी फीस का डीडी बनता है जितनी कम दी थी आपने, ठीक है। जैसे चार सौ रुपये का फॉर्म था तो चार सौ रुपये का, अब आपने मान लो डेढ़ सौ रुपये फीस दी तो साढ़े तीन सौ या ढाई सौ रुपये का आपको क्या बनाना पड़ेगा, डीडी बना के वहाँ पेश करना पड़ेगा, तो आपके आपके वो फीस कंप्लीट हो जाएगी और ई डब्ल्यू का टैग भी हट जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से अभी डीडी बनता था, अभी मैं पूरा नहीं बता पा रहा हूँ क्योंकि मुझे पता नहीं R S M S S B में अभी क्या प्रक्रिया चल रही है इसके लिए। तो इसके लिए आप वहाँ पर फ़ोन करके ज़रूर पूछ लें कि सर इसकी क्या प्रक्रिया है, वो बिल्कुल आपको सटीक जानकारी दे देंगे। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आप बिल्कुल सारे डॉक्यूमेंट्स लेकर के जाएँ, जो भी आपको डाउट्स हैं वो मैंने आपको भी क्लियर कर दिए हैं, ठीक है। बाकी का जितना भी डाउट है आप R S M S S B की वेबसाइट पे जो नंबर है उन पर जाके ऑफिशियल नंबर पे कॉल करके पूछ सकते हैं। अच्छा, अब इसके बाद ये दोनों डॉक्यूमेंट आते हैं अलग-अलग। एक तो पुलिस वेरिफिकेशन फॉर्म होता है, ठीक है, इसका आपको एक सर्टिफिकेट मिलेगा, डॉक्यूमेंट मिलेगा और हेल्थ सर्टिफिकेट मिलेगा। तो ये जो दोनों सर्टिफिकेट हैं ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद की बात है, इसमें अभी आपको टेंशन नहीं लेनी है। जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा और जब आपको ज्वाइनिंग के लिए बुलाया जाएगा ना, तो उस टाइम पे पुलिस वेरिफिकेशन मांगेंगे और एक हेल्थ सर्टिफिकेट मांगेंगे जो कि मेडिकल से बन जाता है, पुलिस वेरिफिकेशन भी आसानी से बन जाता है, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ें आपके डाउट थे, मैंने यहाँ पर क्लियर कर दिए, ठीक है। आज का वीडियो बनाने का मकसद ये था कि आपके डाउट में क्लियर करूँ, जो कि मैंने कर दिए हैं। कमेंट सेक्शन में जाकर के मैंने देखा खूब सारे कमेंट्स थे, तो वो कमेंट्स मैंने रिजोल्व करने की कोशिश की, बट इतने सारे कमेंट्स का एक साथ रिप्लाई देना संभव नहीं हो पाता, इसलिए मैंने अलग से यहाँ पर वीडियो बना दिया। तो वीडियो में सारी जानकारी आपको मिल गई, ठीक है। अब कोई नई लेटेस्ट अपडेट आएगी कंप्यूटर अनुदेशक को लेकर के, कोई गवर्नमेंट जॉब आएगी तो मैं आपको जरूर बताऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।